गुड मॉर्निंग दोस्तों जैस्टी राम अभी सुवा के साथ बजने वाले दुख तो नहीं निकलिये घंटे से लगबग जगा हूं और हाल यह कि तवेत नहीं सही लगए सर अभी भारी भारी लगड़ा और आप तो लगड़ा कि मुझे जुखाम भी होने वाला है क्योंक बहुत ज्यादा नुक्सान हो जाएगा है कि मौसम बदल रहा है तो होब सो आप अपना ख्याल रखें बचके रहें गलती मेरी भी थी कि मैंने भी फैन आउन करके सरू के जा रहा हूं इसके में सही हाल हो चुका है तो आप यह गलती ना करें हिल्दी रहें और फिस दिन ब तो चलते हैं दिन का शुरुआत करने हैं देखें तो अबियत कैसा रहता है मैंने कई बार पहले भी बोला है कि जब चीजे सही नहीं हो या फिर आपके साथ कुछ बढ़िया फिल नहीं हो रहा हो तो नहाओ धो और जाके भक्ती में लग जाओ मैं तो वैसे रूज लगता हूँ आठ बज सारे आठ होने वाले मेन हाल तो यहां चला में पूजा करने साथ तबियत भी सही हो जाए और दिन भी हाल यह है ना दूब बहुत ज़्यादा भी मैं बाहर हूँ घर से बहुत दूब लेकिन हाल ऐसा है ना दूब के वज़ेसे एक स्वेट्सट में भी हालत कराब है मुझे नहीं लगा था कि इतना ज्यादा है गर्मी लगने वाला है मैंने च्वेट्सट पहने के तो निकल लिए लेकिन हालत कराब है लेकिन कुछ चीज दिखाता हूं मैं आपको यह बीना बढ़सात का जल जमाव और वह भी तब जब नाला है पास में और जल जमाव इसलिए कि नाला कहीं और है और यह दिख सकते हैं कि इतना डीप है जल जमाव हो नहीं है की और सतासात एक चीज ओर यह स्कूल मुझाएं उसके सामने की मी canoe स्कोल लेकिन बच्पन का दी बारे में मैं सोच रहा है था बच्चे हैं फ़ेल रहा है बद रहा है दो मैं अपने स्कूल में सैतानियां बहुत किया करता था मुझे मेरे स्कूल टाइम में आद्यस अजयादे लोग मुझे सैतानियों के वज़े से मेरे जानते थे ऐसा कई बार हुआ था जब मुझे स्कूल से निकाल ले तक का नौब अबाता चुका लेकिन ये देखो बिल्कुला कभी मुझे तक स्कूल बहुतर लेकिन पढ़ मुझे स्कूल रहे ले थे सही था तो साधनी में आगे था कम्प्रॉमाईज हो जाताता था तो इक रहात का दिहान लगे आपको इतने सैथान हो तने तेच भी और ताकि यःपके सैतानिया दब तो दो जाय है कि निगलेक्ट करते हैं लोग आपके बद मासियों हो कि आप बच्चे उतो बच्चे तो बदमासी करेंगे अगर छोटे बच्चे देख रहे हो इस वीडियो को तो आप अगर बच्चो तो बदमासी बच्च ही करते मेरे जिस एडल्ल्ट दोरी लेकिन अप अगर सिर्फ सैतानी करोगे तो आपको प्यार नहीं मिलेगा वो डिस्पेक्ट नहीं मिलेगा जो मिलना चाहिए तो इन सा बातों का भी ध्यान लगना को पेर लगाना कितना जरूरी है कुछ दिन पहले मैं बात ही कर रहा था और उसका हमियत दिख रहा है अनुद में आलत खरा रहा है तो अकर यही रूड पर प्रक नहीं पड़ता दूप से लेकिन बदकिस्मती हमारी कि हम लोग जंगल साफ करते जाए डेवलोप्मेंट पिलिए और जंगल साफ तो कर दे रहे हैं लेकिन फिर उसके अल्टरनेट में कुछ कर नहीं रहा है तो उसके अल्ट हमें परियास करना चाहिए सब चीज गवर्मेंट पर या फिर दुसरों पर नहीं छोड़ तकते हैं कुछ चीज तो हमें भी देखना चाहिए हमारे आसपास के लिए हमारा इतना तो जिम्मदारी बनता भी है अधि मैं स्टेशन पर हूं और स्टेशन पर से एक ट्रेन गया पटना कोटा जिसमें 75-80% पटना से स्टुडेंट जाते हैं कोटा पराई करने के लिए तो एक थोट मेरे मन में है ना कि एक फिल्म का ही डियालोग है कि जिन्दगी के अंध में सब बढ़िया होता है और अगर वह बढ़िया ना हो तो वह समझो कि अभी अंध हुआ नहीं है तो यह बात सच है मैं यह नहीं कहता कि आपकी सिचीज को पूरे सिद्ध से चाओ तो पूरी कायना तुसे आपसे मिलाने में लग जाती है कितना सच और कितना जूट इस पे तो मैं ना जानता हूं कि मैंने जिसको सिद्ध से चाओ तो खोया है मैं लेकिन एक बात जरूर आया है में हाल में कल इक नोट देख रहा था Syria का त्याँर्ट है त्यारी करने किया था उसकी मान्य दिन हो भाप कर तो यह उद्युंध नहीं जल पा ना कुछ जब पता लगा है तो पुछ पता भी नहीं और 11 सलल के बच्चे के पास से की बचिस से नहीं होगा ऐसे करके तो हैसा नहीं है कि 16 साल में क्या उखळना चाहते हो 16 साल में कुछ भी नहीं जिन नहीं है कि हाशिल का हुआ जिस होगी बहुत बड़ी है आप जिन्दगी में 25-30 साल के हो जाओगे ना तब आपको चाहिए होगा सारा चीछ आपके लाइफ में 16-17-18 क्या चाहिए तो आप इस्टुडेंट हो तो प्रेसर मत लो एस्टुडेंट लाइफ होता है जीवन को सीखना समझना और सही चीछ को समय होता है वो 16-21 तक आपकी आने के वाले 3-4 सार में आप समझ चुके हो कि आप कि चीछ के लिए बने हो और आप क्या चाहते हो और क्या से चाहते हो और अगला 3-4 सार में आप वह हासिल करो तो 16-21 का उन्ट सीखने का होता है तो सीखिए सुसाइट मत कीजिए और जिंद क Wert जेते क्या है तो आपका कदर नहीं होगा तो कभी नहीं मिल तो खोड़ें कि अन्ट सपिनों को कभी मत चोड़ां कि इसमें उसमें तक और कि बतल है और तो कुछ सम्वाने नहीं सनुन्स दूसरे का नहीं, दूसरे का नहीं, दूसरे का एफर्स शाहिए भी नहीं, जमान रखें इन सब सीजों नहीं, और आदू के सिरों सो बिलकूल दूर है, ऐसे खॉट से भी तूर है, अज़ी आली दिख रही है, अच्छा लगता ना देखने में, इस सीजन का लास्ट डिसेप्शन पार्टी, अटेन करने जा रहा हूँ, तो इसी के साथ खतम होगा, इस सीजन का सारा पंग्शन वेराबी, तो चलते हैं, आज आखरी बार बाहर का खाना खाने, दूसरे के साधी या बरबादी, जो बूलू, मुसमिस,